हेलो एवरीवन, ये हमारा पेशेंट है जिनको लो बैक एरिया में पेन है। इनको काफ़ी पहले वो गिर गए थे, गिरने के बाद उनको इसी एरिया में पेन आया था और वो मेडिसिन लेने के बाद पेन ख़त्म हो गया था। अगेन जो है सो उनको दो तीन साल बाद इसी एरिया में फिर से दर्द आ गया है और इनको साइड में कोई पेन नहीं है, केवल और केवल सेंट्रल में पेन है इसी एरिया में। तो इसके लिए हम सबसे पहले IFT therapy लगाएंगे ताकि इनका मांसपेशियाँ रिलैक्स हो जाए और उनका दर्द कुछ कम हो जाए। उसके बाद Ultrasonic Therapy भी करेंगे, इसी वीडियो में आगे Ultrasonic Therapy भी करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में उसका एक्सरसाइज क्या-क्या करवाते हैं इस पेन के लिए वो भी बताएंगे। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि सभी जानकारी आपको मिले। और IFT कुछ इस प्रकार प्लेसमेंट करते हैं जो क्रॉस में चैनल वन, चैनल टू को एक दूसरे के क्रॉस में करके और जो हमारा पेन पॉइंट है उसको मिड पॉइंट पे बीच में ध्यान रखते हुए IFT electrode को प्लेस कर दिया गया है और उसके ऊपर में जो वेट कफ है वो डाल दिया गया है। अगर IFT कैसे लगाते हैं उसके बारे में अगर डिटेल में आपको वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैं कार्ड में दे दूंगा, आप वहां जा कर के वो वीडियो ज़रूर देखें। और मैं उसमें मशीन पे गया और उसको जो है सो प्रोग्राम सेलेक्ट कर लिया कि क्या थेरेपी देना है उनको। तो अब मैनुअली सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, तो आप मैनुअली, मैनुअली जो है सो प्रोग्राम इसमें सेट करके और टाइमिंग पंद्रह से बीस मिनट या पच्चीस मिनट लास्ट रखेंगे और उसके साथ ही मशीन को ऑन कर देंगे। इंटेंसिटी बढ़ाएंगे, जितना कंफर्टेबल होगा उतना पे आप मशीन को रोक देंगे और मरीज़ से बार-बार बीच में पूछते रहेंगे कि आपको इंटेंसिटी कंफर्टेबल लग रहा है या ज़्यादा लग रहा है तो कम कर देना है, कम लग रहा है तो ज़्यादा कर देना है। बहुत ज़्यादा भी इंटेंसिटी नहीं रखना चाहिए, बहुत कम भी नहीं रखना चाहिए। छोटा सा चर्चा करेंगे IFT के बेनिफिट के बारे में। तो IFT से बेनिफिट हमें इस प्रकार मिलता है कि जो लोकल एरिया में IFT लगाते हैं वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिसके कारण से जो हमारा पेन है वो कंट्रोल होता है, मसल्स एक्टिवेट हो जाता है, मसल्स को एक्टिव करता है, स्टिमुलेट करता है। तो इस तरह से जो है सो मतलब बेनिफिट मिलता है और उस बेनिफिट के कारण जो है सो जो मरीज का दर्द होता है वो कम हो जाता है। इस प्रकार हमें IFT का बेनिफिट मिलता है। और अब बात करेंगे Ultrasonic Therapy का, जिसमें अब आपको दिखाएंगे कि Ultrasonic Therapy कैसे अप्लाई किया जाता है। तो Ultrasonic Therapy के लिए आपको जो पॉइंट पेंट है, जो बिल्कुल पॉइंट का पेन का पॉइंट है, वहाँ पे अल्ट्रासोनिक जेल लगाना है। उसके बाद आप कोई भी ऑइलमेंट लगा सकते हैं जो पेन किलर होता है। तो इस प्रकार जो पेन किलर जेल होता है उसको लगा दिया जाएगा और उसके बाद अल्ट्रासोनिक हेड को उसके ऊपर इस तरह से जो है सो रख के रफ कर दिया जाएगा पहले, और फिर आप अपना modality ऑन कर लीजिए। अब modality को ऑन कर लीजिए, उसमें पहले आप टाइमिंग सेलेक्ट कर लीजिए। टाइमिंग सेलेक्ट करने के बाद आप जो है इंटेंसिटी बढ़ा लीजिए और इंटेंसिटी बढ़ाने के बाद आपका जो अल्ट्रासोनिक का हेड है modality बंद होने तक बिल्कुल उसके ऊपर घूमता रहना चाहिए, वो रुकना नहीं चाहिए, बिल्कुल घूमता रहना चाहिए।
और इस प्रकार घूमता रहेगा। बात करते हैं कि अल्ट्रासोनिक का टाइमिंग कितना होना चाहिए, तो मिनिमम फोर मिनट होना चाहिए और मैक्सिमम एट टू टेन मिनट होना चाहिए। अब बात करेंगे बेनिफिट ऑफ अल्ट्रासोनिक थेरेपी। तो इसमें ये बेनिफिट मिलता है कि जो हमारा डीप टिश्यू है उसमें हीटिंग हीटिंग इफेक्ट देता है, जिसके कारण जो हमारे कॉजेज ऑफ इंजरी है वो जो है सो मतलब ठीक होने लगता है, उसमें इम्प्रूवमेंट आने लगती है। इसमें जो डैमेज पार्ट होता है इंटरनल बॉडी में उसको हीलिंग कैपेसिटी बढ़ा देता है और ये इस लोकल एरिया में मांसपेशियाँ में मसाज भी हो जाता है और इस एरिया का इसके वजह से जो है ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से कुछ हीटिंग बेनिफिट होता है अल्ट्रासोनिक थेरेपी का। अब बात करेंगे कि अगर आप लोगों को किसी को भी back pain है तो आप बिल्कुल physiotherapy treatment ले सकते हैं, या कोई भी पेन है, किसी भी जॉइंट का पेन है तो आप बिल्कुल physiotherapy treatment ले सकते हैं। तो आप अगर मेरे क्लिनिक के नज़दीक है तो आप मेरे क्लिनिक पे आ सकते हैं। मेरा क्लिनिक का एड्रेस है खुटौना, जो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट बिहार में पड़ता है। खुटौना में मेरा क्लिनिक है और स्क्रीन पे मेरा मोबाइल नंबर है। अगर आप घर बैठे संपर्क करना चाहते हैं तो मेरे मोबाइल नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी कई सारे और वीडियो मेरे इस चैनल पे बना हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। और इस पेशेंट के लिए क्या-क्या एक्सरसाइज करना चाहिए वो मैं जस्ट नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूंगा, तो आप जरूर ज़रूर उस वीडियो को देखें। तब तक के लिए जय हिंद।